अभी short video upload करना चाहते हो तो उसका एक तरीका होता है किस तरह से आप लोग उस short video को अपलोड किया जाता है और कुछ टैग होते हैं, वो टैग हमें लगाना होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों मान लो जैसे मैंने एक short video बना के रखा हूँ, अभी आपको बता दूंगा किस तरह से यहाँ पर अपलोड करना है, एक सही तरीका मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख रहे हैं, आपको क्या करना है, आपका YouTube जो एप्लीकेशन है ये ओपन करके ले लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, प्लस का आइकॉन यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है, तो आपको क्या करना है, प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, create a short, upload video, go live, go live together और क्रिएट अ पोस्ट। तो दोस्तों हमें फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर यूज़ करना है, क्रिएट अ शॉर्ट। तो क्रिएट अ शॉर्ट पे हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने देखिए इस तरह से कुछ यहाँ पर कैमरा ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, कॉर्नर में आप लोग देख रहे हैं फिफ्टी सेकेंड यहाँ पर बता रहा है, तो फिफ्टी सेकेंड हमें यहाँ से हटाना है और यहाँ से सिक्सटी सेकेंड करना है इस तरह से। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से अभी वीडियो एक सिलेक्ट करके ले लेना है। कॉर्नर में आप लोग देख रहे हैं ये बॉक्स में आपको यहाँ से एक वीडियो सिलेक्ट करके ले लेना है। तो इसे मैं हटाता हूँ, ये नहीं मुझे पोस्ट नहीं करनी है, ये फर्स्ट वाली वीडियो मैं पोस्ट करना चाहता हूँ।
Hello guys, welcome to my Papa Tech channel.
देखिए दोस्तों ये लॉन्ग video है, लेकिन मैं अभी इसे short video में अपलोड करने वाला हूँ।
तो दोस्तों आज देखते हैं कि आप लोग का फेसबुक के अंदर या फिर आपके मोबाइल नंबर से आपकी आईडी सर्च कर सकता है।
तो देखिए हम लोग ने स्टार्टिंग में ही सिक्सटी सेकंड यहाँ पर यूज़ किए, यहाँ पर आपको बता रहा है सिक्सटी सेकंड की ये क्लिप बनने वाली है।
इसलिए दोस्तों वो आईडी हम लोग प्राइवेट भी रखते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है यहाँ
तो दोस्तों जो भी पार्ट हमें चाहिए वो यहाँ से हमें सिलेक्ट करना है वीडियो इस तरह से। तो दोस्तों ये तो आपको पता ही है, नॉर्मली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से डन के ऊपर क्लिक करेंगे और ये प्रोसेसिंग चालू होएगा।
मोबाइल नंबर ऐड है तो दोस्तों वो कोई भी देख सकता है या फिर आपके मोबाइल
अभी दोस्तों आपको दोस्तों एक Y T studio play store से एक डाउनलोड करके लेना है, क्योंकि दोस्तों YouTube जो एप्लीकेशन है सिर्फ ये वीडियो अपलोड करने के लिए होता है, लेकिन वाई टी स्टूडियो में आप लोग जो टैग होते हैं हमारे और डिस्क्रिप्शन होता है वो आप लोग अच्छे से लगा सकते हो। देखिए ये डन हो चुका है और ये प्रोसेसिंग भी वीडियो हो चुकी है। हम लोग राइट पे क्लिक करेंगे और देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है नेक्स्ट का।
मोबाइल नंबर ऐड है तो दोस्तों वो कोई भी देख सकता है या फिर आपके मोबाइल नंबर से आपकी आईडी सर्च कर सकता है।
तो हमें क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर कॉर्नर पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ से आपका पब्लिक होगा इस तरह से। दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेट रखना है, ये आपको प्राइवेट रखना है इस तरह से, क्योंकि डायरेक्ट आप लोगों को पब्लिक नहीं करना है। दोस्तों देखिए यहाँ पर टाइटल का भी ऑप्शन आ चुका है, तो आपको टाइटल भी अभी नहीं लिखना है। सिंपल आपको क्या करना है, प्राइवेट रख के यहाँ से अपलोड शॉर्ट पे क्लिक करना है। ये होता है असली तरीका। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है और Y T studio application download करके लेना है। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं वाई टी स्टूडियो, तो ये वाला एप्लीकेशन आपको दिखेगा। और दोस्तों यहाँ से आप लोग डायरेक्टली जो अपना YouTube का जो आईडी है ये यहाँ पर आपको दिखाई देगा। दोस्तों मैं इस चैनल पे लॉन्ग वीडियो अपलोड करता हूँ, लेकिन short video मैं कभी-कभी यहाँ पर अपलोड भी कर देता हूँ। तो दोस्तों अभी क्या करना है, देखिए आपको कंटेंट में आपको जाना है। कंटेंट में आप लोग जाएंगे, यहाँ से आपको देखिए एक शॉर्ट का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। ये देखिए ये मेरे सारे लॉन्ग वीडियो है और देखिए आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं शॉर्ट का एक यहाँ पर अलग से दिया गया है। तो आपको क्या करना है, शॉर्ट वाले आइकॉन पे यहाँ पर क्लिक करना है। और आप भी देख रहे हैं दोस्तों आप लोग यहाँ पर ये short video यहाँ से ये अपलोड हो रहा है, जो अभी हम लोग ने अपलोड कर रहे थे, अब ये प्राइवेट है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे ओपन करके ले लेंगे।
ओपन करने के बाद दोस्तों जो पेंसिल का आइकॉन दिख रहा है हमें इसके ऊपर क्लिक करना है, पेंसिल वाले आइकॉन पे। अभी दोस्तों यहाँ से मैंने बताया हूँ फेसबुक का कॉन्टैक्ट नंबर किस तरह से निकाला जाता है। तो मैं यहाँ से लिखूँगा Facebook, Facebook contact, contact remove. चलिए यहाँ पर मैं ये आपको मतलब जो भी अपना वीडियो है वो रिलेटेड आपको यहाँ से लिखना है। तो जो भी रिलेटेड आपकी वीडियो होंगी उस तरह से आप लोग लिखेंगे तो जल्दी यहाँ पर सर्च होगा आपका short, short video. तो देखिए आपको क्या करना है, यहाँ से आपको हैशटैग पे क्लिक करना है। हैशटैग पे जैसे ही क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको शॉर्ट लिखना है। ये वाला दोस्तों काफ़ी मतलब इम्पोर्टेंट है, ये देखिए नीचे आ चुका है शॉर्ट। तो और एक हम लोग यहाँ से हैशटैग देंगे, यहाँ पर हैशटैग क्लिक करेंगे और देखिए उसके नीचे एक ऑप्शन आ रहा है इंटरटेनमेंट। अभी दोस्तों मेरा इंटरटेनमेंट वाला नहीं है, टेक्निकल है। तो देखिए यहाँ पर नीचे हमें इंटरटेनमेंट नहीं करना है। यहाँ से आपका जो भी रिलेटेड वीडियो हो, जैसे कॉमेडी हो तो आप लोग फनी कर सकते हो, इंटरटेनमेंट भी उसमें आ जाता है। लेकिन यहाँ पर मेरा टेक्निकल है तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से और एक यहाँ से शॉर्ट लूँगा, यहाँ से short S H O R T short. देखिए यहाँ पर short video कुछ इस तरह से यहाँ पर ये भी हम लोग टैग यहाँ पर लगाने वाले। लेकिन दोस्तों ये टैग, दो टैग आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपकी वीडियो में लगाना, चाहे आपकी एंटरटेनमेंट की वीडियो हो, कोई भी वीडियो हो या फिर टेक की वीडियो हो। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से आपको डिस्क्रिप्शन में लिख देना है। डिस्क्रिप्शन में आप लोग जो भी लिखेंगे दोस्तों, जैसे कि मैं यहाँ से डिस्क्रिप्शन में लिखता हूँ, जो भी यहाँ से मैं कॉपी कर लूँगा, ये देखिए ये वाला ही मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ से मैंने ये कॉपी कर लिया हूँ हमारा टाइटल, और यहाँ से कॉपी करके हम लोग एट डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और यहाँ पर पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद दोस्तों सिंपल हम लोग बैक आएंगे और देखिए नीचे एक ऑप्शन है टैग्स, कैटेगरी, कमेंट्स। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हमें टैग लगाना है। जैसे कि मैं यहाँ से हमारा टाइटल फर्स्ट वाला जो हमने कॉपी किया है, यहाँ से हम लोग ये टैग यहाँ से लगा देंगे और आपको यहाँ से शॉर्ट इस तरह से लिखना है, शॉर्ट। तो चलिए यहाँ से मैं शॉर्ट लिख देता हूँ, ये भी टैग हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट। ऐसे टैग आपको दोस्तों दो तीन और यहाँ पर टैग लगाना है। जैसे यहाँ से मैं और एक लिख लेता हूँ short video. तो देखिए यहाँ से हम लोग ये भी लिख लेंगे तो भी चलेगा यहाँ पर शॉर्ट्स वीडियो। तो चलिए यहाँ से मैं वी I D E O, देखिए ये वाला भी टैग, टैग काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पर टैग ये दो इंपॉर्टेंट बहुत ही ज़रूरी है। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका कैटेगरी यूज़ करना है। तो मेरा दोस्तों टेक्निकल है तो मैं यहाँ से साइंस एंड टेक्निकल यहाँ पे रखूँगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आपका कोई भी हो, जैसे इंटरटेनमेंट हो, गेमिंग हो, कोई भी हो, एजुकेशन हो, तो आप लोग यहाँ से अपने हिसाब से ले लेना। कोई भी आपने जिस तरीके से वीडियो बनाई है, अगर इंटरटेनमेंट है तो इंटरटेनमेंट पर आप लोग क्लिक करेंगे। दोस्तों मेरा यहाँ पर टेक्निकल है इसलिए मैंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। अभी दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये हमारा टैग लग चुका है, बैक चले जाएंगे और बैक जाने के बाद हम लोग यहाँ से प्राइवेट को हटा देंगे और यहाँ से पब्लिक पे रखेंगे। पब्लिक पे रखने के बाद दोस्तों यहाँ से हमें सिंपल यहाँ से सेव कर देना है। चलिए यहाँ से हम लोग सेव कर देते हैं। देखिए दोस्तों ये सेव हो चुका है दोस्तों और ये वीडियो हमारी पब्लिश हो चुकी है। तो दोस्तों इसी तरह से आपको short video यहाँ पर अपलोड करना है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो मैं तरीका बताया हूँ, क्योंकि ये तरीका दोस्तों यहाँ पर आपकी वीडियो वायरल होने का काफ़ी चांस होता है। चलिए दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।